हेलो बच्चो कैसे हो आप लोग मैं हूँ आपना दूस्ट डॉक्टर दिवा कर रहा है और आज के वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे है यूपी आईस कांसलिंग के रिगार्डिंग एक ऑफिसियल अपडेट आई है उस अपडेट के रिगार्डिंग हम लोग बात करें इसमें यह बताया गया कि 655 बच्चे जिनको कॉलेज एलाट नहीं हुआ है और 512 बच्चे जिनको कॉलेज एलाट हो गया है उन सारे बच्चो की जो सिकोटी डिपोजिट है उनको रिफंड कर दिया गया है ठीक है इसके लिए अब जो बैंक को लिस्ट प्रवाइड किया बैंक के तरफ से यह बताया गया कि 158 स्टूडिंट ऐसे है जिनका सिकोटी मनी रिफंड नहीं किया जा सका है किस कारण से नहीं किया जा सका है क्योंकि उन्होंने बैंक डिटियल गलत समिट किया था अब सबसे बड़ी सवाल यह उठती है बच्चो कि कांसलिंग आप सब कुछ अच्छे कांसलर से ही करा ठीक है पैसे जो चार्जे जलागलग चीजे होती है कुछ कांसलर है जैसे हम लोग जो कांसली कराते सिर्फ 999 रुपए चार्ज लेते हैं एक हजार रुपए मातर आपको पे करना है और सारा कांसलिक प्रोसेस हमारी टीम करेगी आपको सुचित किया जाता है कि वह अपना सही बैंक का विब्रण सलंगन प्रारुप में बर बर कर बैंक की पास्बूक के पर्थम प्रिष्ट की सकेंड कोपी प्रती के सांथ एक तीष साथ 2013 तक के साम छे वज़े तक परतेक दसा में उपी आयूस कांसलिंग की इमेल आइडी जो है उपी आयूस कांसलिंग 2012-2022 डा-गे- यूजी कांसलिंग 2020 के पोर्टल पर पंजीकरन के समय उकलवद कराए गये इमेल के माध्यम से करना है जिस एमेल आईडी से आ आपको send करना है ठीक है उसके बाद आप देख सकते हो बच्चे कि क्या है यह जो format दिया गया इसे format में आपको form संक्या आएफ्सी कोड यह देना है इसके अलाव सभgrass ही बैंक का डिटेल आपको फिर से सब्मिक करना है पूदक करके इसे असे इमेल से जिस इमेल का आप रेजिस्ट्रेशन के समय यूज किया था उसी इमेल आईडी से सेंड करना है अब यहाँ पर लिफ्ट देख लिजे इस लिस्ट को मैंने आप जो हमारी टेलिगराम गुरूप है उस गुरूप में मैंने डाल दिया है वहाँ पर जाकर कि आप देख पर सिकोर्टी बनी नहीं आई है उनके पैसे वापस मिल जाए खीक है बच्चों अगर कोई भी डालत होती है तो हमारी हेल्प लाइन नंबर 9155225292 इस नंबर पर संपर्ख कर सकते हो और हमारी जो पेड कांसलिंग सर्विस है मात्र 99 रुपे करके हमारी पेड कांसलिंग स रखें इस वीडियो को बच्चों हम लोग यहीं तक रखते हैं मिलते आगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई